बिना वीजा के भारतिय जा सकते हैं ये टॉप 10 देश हेलो फ्रेंज, टॉप 10 हिंदी में आपका स्वागत है आज हम बात करने जा रहे हैं टॉप 10 ऐसे देशों की जहां भारतियों को वीजा की अवशक्तान नहीं है और आप बिना वीजा के इन देशों में कहीं भी जाके घूम सकते हैं हलाकि आपको इस बात पे ध्यान देना है कि आपके पास कोई भी सरकारी कार्ड होना चाहिए और साथ ही उस देश का मुद्रा भी तो आई ये देखते हैं एक नेपाल नेपाल भारत के बहुत ही करीब है इस देश में भारतियों के लिए आने जाने में कोई दिक्कत नहीं है नेपाल एक ऐसा देश है जहां पे भारतिया बिना वीजा के केवल घूम ही नहीं बलकि काम भी कर सकते हैं यहां पे आप रह भी सकते हैं लेकिन आपके पास ID प्रूव होना जरूरी है जैसे की आधार कार्ड, वोटर ID कार्ड, इत्यादी। भारत और नेपाल के संबंद अच्छे होने के कारण ये संबभ हुआ है। सन 1950 में इंडो नेपाल ट्रीटी फॉपीस और फ्रेंड्शिप के चलते दोनों देशों में आज तक भी शांती कायम है और ये देश एक दूसरे के परम मित्र हैं। इसलिए भारतिये आराम से नेपाल जा सकते हैं और उन्हें वीजा की जरूरत नहीं है। यहाँ पे 52 पशुपतिनाथ मंदर से लेकर सुन्दर वादिया हैं जिसे देखने के लिए हर साल कई भारतिये जाते हैं। नेपलीज मुद्रा की तुल्ना में भारती रुपे की कीमत भी अदिख है। तो अगर आप बगली बार बाहर जाने का सोच रहे हैं तो नेपाल सबसे सही जगा है। 2. मौरिश्यस मौरिश्यस को एशिया के देशों में सबसे सुन्दर देश माना जाता है। यहाँ पे हर साल लागों परियटक आते हैं और यहाँ पे आप सुन्दर वाटर फॉल्स, प्रकृती, मीला पानी का लुट्व उठा सकते हैं। साथ ही अगर आपको वाटर स्पोर्ट्स पसंद है तो मौरिश्यस आपके लिए बिलकुल सही जगा है। क्या आप जानते हैं कि इस खुबसूरत देश को जाने के लिए भारतियों को वीजा की आवशकता नहीं है। मौरिश्यस का भारत के साथ अच्छे संबंध हैं और यही कारण है कि आप मौरिश्यस सिर्फ पासपोर्ट के साथ जा सकते हैं। मौरिश्यस एर्पोर्ट पहुचने पे आपकी पासपोर्ट पे साथ दिन के लिए अनुमती दी जाएगी इस देश में रहने के लिए। इसकी सिर्फ एक ही शर्त है कि आपके पास भारत वापस आने के लिए रिटर्न टिकेट होना चाहिए। सिर्फ घूमने के लिए नहीं, आप साथ दिन तक बिजनस ट्रिप पे भी मौरिश्यस जा सकते हैं। भूटान भारत का निकटतम देश है और ये एक तरफ से सिक्क्यन से जड़ा हुआ है। खुश्टवरी ये है कि यहाँ पे भी आपको वीजा की कोई जरूरत नहीं है और आराम से भूटान में घूम सकते हैं। लेकिन सबसे पहले आप ये भी जान लें कि भूटान जाने के लिए आपको क्या-क्या चाहिए। आपको अपने साथ पासपोर्ट, आइडेंटिटी प्रूफ जो की कोई भी भारतिय सरकार के द्वारा जारी प्रमान पत्र हो सकता है। जैसे की वोटर आईडी, अधार काड हो सकता है। साथ ही आप भूटान में भारत के पांसो और दो हजार वाले नोट नहीं चला सकते। इसलिए आपको भूटान के मुद्रा में ही पैसे खर्च करने हैं। भूटान हिमालियास के पूर्वी हिस्सों के लिए मशूर है और साथ ही बुद्धिस्ट मॉनेस्ट्री के लिए भी। चार हाइटी शायद ऐसे बहुत कम लोग होंगे जिन्होंने हाइटी के बारे में सुना होगा। जी हाँ, हाइटी ये करिबियन देश है जो डॉमिनिक रिपबले के पास थित है। ये एक ध्वीब जैसा है जिसके चारो और पानी ही पानी है और इसलिए ये देखने के लिए बेहत खूब सूरत है। आपको जानके अश्चर्य होगा कि ये एशियाई देश ना होने के बावजूद भी यहाँ पे भारतियों को वीजा की आविशकता नहीं है। जी हाँ, आपने बिल्कुल ठीक सुना। एरपोर्ट पहुचने के बाद आपको वहाँ पे सिर्फ अपना पास्पोर्ट देना है और दस डॉलर का फीज भरना है। बस उसके बाद आप हाईती में कहीं भी गूम सकते हैं। दोनों देशों के मुद्राओं में ज्यादा अंतर ना होने के कारण आपको इस देश में ज्यादा खर्चा नहीं आएगा। पांच जमाइका अगर आपको समंदर, डॉल्फिन, नाच गाना, उचे पहाड ये सब पसंद है तो जमाइका आपके लिए बिल्कुल सही जगा है। आपके जरूरत पड़ेगी और एयरपोर्ट में पासपोर्ट पे वहाँ के ऑफिशल्स स्टैंप कर देंगे। उसके बाद आपका पासपोर्ट ही वीजा की तरह काम आएगा और आप बड़े असानी से जमाइका में रह सकते हैं। लेकिन यहाँ जाने के लिए आपको देश के पास थित है। यह देश कार्निवल आयोजन करने के लिए दुनिया भर में काफी मशूर है। इसके साथ ही अगर आप पश्यू पक्षी के प्रेमी है तो यह जगा आपको जरूर जाना चाहिए। इस देश में भारतियों को बिना वीजा के जाने की अनुमती है पास बात यह है कि यह नियम सिर्फ परियटक के लिए ही नहीं बलकि काम के सिलसले पे जाने वाले लोगों पे भी लागू होता है। का अंदाजा बिलकूल सही है। यहां आपको दुरलब जीर देखने को मिलेंगे और आप Amazon की सेर भी कर सकते हैं। भारतियों के लिए खुशी की बात यह है कि बिना वीजा के आप UK डॉर में 90 दिन रह सकते हैं। आपको सिर्फ अपना पासपोर्ट लेके जाना है। ध्यान कि आप जानते हैं कि Pacific महासागर में ये देश बसा है और यहां पे लगभग 400 दुईप हैं। इस जगह का नजार अब बहुत ही खुशूरत है और अपने में एक अलग ही दुनिया है। यहां पर परिये टक आते जाते रहते हैं और ये बहुत ही साफ देश है। भारत के लो परियने से ज्यादा वैलिड होना चाहिए। इंडोनेशिया में हर साल भारतिय परियाटक के रूप में जाते हैं। ये देश भारत के काफी करीब है और आप कम खर्चे में एक अच्छी जगह घूम सकते हैं। इंडोनेशिया में वालकेनों से शुरू करके पश्यू पक्षी और यहां तक की उनका संगीत पूरी दु होती है जिस दिन आप एरपोर्ट में पहुँचते हैं। तो ये थे हमारे टॉप 10 देश यहां भारतिय बिना वीजा के जा सकते हैं। हमारे सारे वीडियो पर इतने सारे कमेंट्स देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। हमें खेद है कि इतने सारे कमेंट्स को हम शेयर करें। हमारे चैनल पर दूसरे ट्रावल वीडियो भी अवश्य देखें।